Hello everyone, daily PCS GK के एक और नए एपिसोड में आपका स्वागत है और मैं हूं आतिफा। तो चलिए शुरुआत करेंगे पिछले अभ्यास प्रश्न से। हमने आपसे पूछा था Indian computer emergency response team यानी सर्ट-इन का गठन कब किया गया था। आपके ऑप्शंस थे ए 2002, बी 2003, सी 2004 या फिर डी 2005। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन सी 2004। दरअसल हाल ही में Indian computer emergency response team यानी सर्ट-इन ने साइबर सुरक्षा अभ्यास सिनर्जी का संचालन किया। इस अभ्यास की theme building network resiliency to counter ransomware attacks रखी गई। चलिए बात करते हैं सर्ट-इन के बारे में। तो इसका पूरा नाम Indian computer emergency response team यानी भारतीय कंप्यूटर आपातकालीन प्रतिक्रिया दल है। इसका गठन 2004 में किया गया था, इसलिए ऑप्शन सी सही आंसर है। ये देश में साइबर सुरक्षा के क्षेत्र में राष्ट्रीय नोडल एजेंसी के तौर पर काम करती है। चलिए आप शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन का निर्धारण किया जाता है राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त वेतन आयोग के माध्यम से, विधि आयोग द्वारा, संसद द्वारा या फिर मंत्रिपरिषद द्वारा। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी संसद द्वारा। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन का निर्धारण संसद द्वारा किया जाता है, इसलिए ऑप्शन सी सही आंसर है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन तथा न्यायालय के सभी प्रशासनिक खर्चों को अनुच्छेद 146 के तहत भारत की संचित निधि पर भारित व्यय घोषित किया गया है। इसका अर्थ है कि संसद इन खर्चों पर बहस तो कर सकती है, किंतु मतदान नहीं। इसी प्रकार न्यायाधीशों के वेतन व भत्तों में वित्तीय आपात अनुच्छेद 360 की स्थिति को छोड़कर कोई अलाभकारी परिवर्तन नहीं किया जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय मानक समय यानी IST के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, ये ग्रीनविच मीन टाइम यानी जीएमटी से साढ़े पांच घंटे आगे है। कथन दो, 1905 में इलाहाबाद मध्याह्न रेखा को भारत के लिए एकल समय क्षेत्र के अनुरूप केंद्रीय मध्याह्न रेखा के रूप में चुना गया। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा कौन से कथन सही है या सही है। ऑप्शन है ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, या फिर डी न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी एक और दो दोनों। एक सितंबर 1947 को भारतीय मानक समय यानी IST को पूरे देश के लिए आधिकारिक समय के रूप में अपनाया गया था। भारतीय मानक समय में यूटीसी प्लस साढ़े पाँच का समय ऑफसेट होता है, जो पूरे भारत में माना जाने वाला समय है। इसका मतलब है कि IST ग्रीनविच मीन टाइम यानी जीएमटी से साढ़े पाँच घंटे आगे है, इसलिए कथन एक सही है। स्थानीय समय की गणना इलाहाबाद वेधशाला के एक घंटा घर से की जाती है। 1905 में इलाहाबाद मध्याह्न रेखा को भारत के लिए एकल समय क्षेत्र के अनुरूप केंद्रीय मध्याह्न रेखा के रूप में चुना गया, इसलिए कथन दो भी सही है। ये 1 जनवरी 1906 को लागू हुआ, हालांकि कलकत्ता समय आधिकारिक तौर पर 1948 तक एक अलग समय क्षेत्र के रूप में बना रहा। स्वतंत्रता के बाद 1 सितंबर 1947 को भारत सरकार ने IST को पूरे देश के लिए आधिकारिक समय घोषित किया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। तीस्ता नदी का उद्गम होता है दार्जिलिंग पहाड़ी से, पाउहुनरी ग्लेशियर से, मानसरोवर झील से या फिर मिलाम हिमानी से। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, पाउहुनरी ग्लेशियर से। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना 5 सितंबर को चार दिन की भारत यात्रा पर आएँगी। इसमें भारत और बांग्लादेश के बीच तीस्ता नदी के मुद्दे पर बातचीत होने की संभावना है। हिमालय के करीब 7000 मीटर ऊंचे पाउहुनरी ग्लेशियर से निकलने वाली लगभग 414 किलोमीटर लंबी तीस्ता नदी सिक्किम से भारत में प्रवेश करती है, इसलिए ऑप्शन बी सही आंसर है। उसके बाद ये पश्चिम बंगाल होते हुए बांग्लादेश में दाखिल होती है। बांग्लादेश में ये ब्रह्मपुत्र नदी से मिल जाती है। इसकी सहायक नदी है रंगीत। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। गृह मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण के तहत कितने केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल आते हैं? ए चार, बी पांच, सी छह या फिर डी सात। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी सात। हाल ही में केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने CAPF eAwas web portal का शुभारंभ किया। इसका मकसद केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों के कर्मियों के लिए आवास संतुष्टि दर यानी हाउसिंग सेटिस्फैक्शन रेशियो को बढ़ाना है। अब बात करें सीआरपीएफ की, तो इसका पूरा नाम केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल है और ये आंतरिक सुरक्षा और उग्रवाद से निपटने में सहायता करता है। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को शाही प्रतिनिधि के पुलिस के रूप में अस्तित्व में आया। ये 28 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को सीआरपीएफ अधिनियम के लागू होने पर केंद्रीय रिजर्व पुलिस बन गया। गृह मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण के तहत भारत के सात केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल आते हैं, इसलिए ऑप्शन डी सही आंसर है। इन सात बलों में शामिल हैं असम राइफल्स, सीमा सुरक्षा बल, भारत तिब्बत सीमा पुलिस, सशस्त्र सीमा बल, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल और राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। किस भारतीय राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश ने देश का पहला वर्चुअल स्कूल लॉन्च किया? ए कर्नाटक, बी नई दिल्ली, सी तेलंगाना या फिर डी केरल। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी नई दिल्ली। दरअसल हाल ही में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने देश का पहला वर्चुअल स्कूल लॉन्च किया। इसका नाम दिल्ली मॉडल वर्चुअल स्कूल संक्षिप्त में dmvs रखा गया है, इसलिए ऑप्शन बी सही आंसर है। ये स्कूल नौवीं से बारहवीं कक्षाओं के छात्रों के लिए होगा। DMVS Delhi board of school education यानी डीबीएसई से संबद्ध होगा और छात्रों से कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा। इसमें कक्षाएं स्कूल नेट और गूगल द्वारा निर्मित एक विशेष प्लेटफॉर्म के माध्यम से संचालित की जाएंगी। हालांकि राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान यानी NIOS ने कहा है कि देश का पहला वर्चुअल स्कूल केंद्र सरकार ने 2021 में खोला था।
चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। Tarikh-i-Rashidi के रचनाकार हैं मिर्जा हैदर दुगलात, मोहम्मद कासिम, इनायत खां या फिर बदायूनी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए मिर्जा हैदर दुगलात। Tarikh-i-Rashidi की बात करें तो इसके रचनाकार मिर्जा हैदर दुगलात हैं, इसलिए ऑप्शन ए सही आंसर है। इसमें बाबर के अंतिम दिनों व हुमायूं तथा शेरशाह के शासनकाल की घटनाओं का वर्णन मिलता है। इस पुस्तक में लेखक ने मध्य एशिया और भारत के इतिहास के बारे में काफी जानकारी दी है। इसमें 1540 ईस्वी के कन्नौज के युद्ध जो हुमायूं और शेरशाह के मध्य हुआ था का सजीव वर्णन किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लीबिया की सीमा किस देश से नहीं लगती है? A Niger, B Sudan, C Mali या फिर डी चाड। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी माली। हाल ही में लीबिया में होने वाले भीषण संघर्ष के चलते ये सुर्खियों में रहा है। अब लीबिया पर नजर डालें तो ये उत्तरी अफ्रीका में स्थित एक देश है और इसकी राजधानी त्रिपोली है। इसकी सीमाएं उत्तर में भूमध्य सागर से, पूर्व में मिस्र से, दक्षिण पूर्व में सूडान से, दक्षिण में नाइजर और चाड से और पश्चिम में ट्यूनीशिया तथा अल्जीरिया से लगती है। इसकी सीमा माली से नहीं लगती है, इसलिए ऑप्शन सी सही आंसर है। चलिए रुख करते हैं अगले प्रश्न की ओर। चर्चा में रहा Hinnamnor शब्द संबंधित है मोर की एक प्रजाति से, टाइफून से, क्रूज मिसाइल से या फिर चीन द्वारा छोड़े गए उपग्रह से। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी टाइफून। हाल ही में Super Typhoon Hinnamnor सुर्खियों में रहा है, इसलिए ऑप्शन बी सही आंसर है। अगले कुछ दिनों में इस तूफान के दक्षिण पश्चिमी जापान, पूर्वी चीन और दक्षिण कोरिया के कुछ हिस्सों की ओर बढ़ने की संभावना जताई गई है। आपको बता दें कि टाइफून एक तरह का चक्रवात है। चक्रवात की उत्पत्ति स्थान के आधार पर इसे अलग-अलग नाम दिए जाते हैं, जैसे टाइफून चीन सागर और प्रशांत सागर में, हरिकेन कैरिबियन सागर और अटलांटिक महासागर में पश्चिम भारतीय द्वीपों में, टोर्नाडो पश्चिम अफ्रीका और दक्षिणी संयुक्त राज्य अमेरिका की गिनी भूमि में, विली विलीज उत्तर पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में और उष्णकटिबंधीय चक्रवात हिंद महासागर क्षेत्र में। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी IMF का मुख्यालय स्थित है ए न्यूयॉर्क में, बी वॉशिंगटन डीसी में, सी जिनेवा में या फिर डी लंदन में। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी वॉशिंगटन डीसी। हाल ही में IMF Sri Lanka को अगले चार सालों में दो अरब नब्बे करोड़ डॉलर की अतिरिक्त सहायता प्रदान करने पर राजी हो गया है। इसे भीषण आर्थिक संकट और भ्रष्टाचार से निपटने के लिए दिया जाएगा। अब अगर बात करें IMF की तो इसका पूरा नाम अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष है और इसकी स्थापना 1944 में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में की गई थी। इसका मुख्यालय अमेरिका के वॉशिंगटन डीसी में है, इसलिए ऑप्शन बी सही आंसर है। ये अपने सदस्य देशों को आर्थिक एवं तकनीकी सहायता प्रदान करने का कार्य करता है। ये अंतर्राष्ट्रीय विनिमय दरों को स्थिर रखने तथा आर्थिक विकास को सुगम बनाने में भी सहायता प्रदान करता है। वर्तमान में इसके सदस्य देशों की संख्या 190 है। चलिए बढ़ते हैं आज के दसवें और अंतिम प्रश्न की ओर। स्पर्श प्रणाली संबंधित है पेंशन से, बाल मजदूरी से, सफाई कर्मचारियों से या फिर बालिका शिक्षा से। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए, पेंशन से। डिजिटल इंडिया पहल को गति देते हुए पेंशन प्रशासन के लिए प्रणाली रक्षा या स्पर्श द्वारा पेंशन भोगियों को रिकॉर्ड पेंशन वितरित की गई है। अब बात करें S P A R S H यानी स्पर्श प्रणाली की, तो इसका पूरा नाम system for pension administration Raksha है। ये रक्षा पेंशन की मंजूरी और वितरण के स्वचालन हेतु एक वेब आधारित प्रणाली है और इसे जुलाई 2021 में लागू किया गया था। ये पेंशन दावों की प्रोसेसिंग करती है और इसलिए ऑप्शन ए सही आंसर है। ये बिना किसी बाहरी हस्तक्षेप के रक्षा पेंशन भोगियों के बैंक खातों में प्रत्यक्ष रूप से पेंशन जमा करती है। रक्षा लेखा विभाग इसकी नोडल एजेंसी है। चलिए अब वक्त हो चला है आज के अभ्यास प्रश्न का। तो प्रश्न है, मैरी रॉय का संबंध किस क्षेत्र से है? ऑप्शन है ए पत्रकारिता, बी सामाजिक कार्यकर्ता, सी संगीत या फिर डी पर्यावरणविद। तो हमेशा की तरह इस सवाल का जवाब भी कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। मुलाकात होगी अगले एपिसोड में, तब तक के लिए जय हिंद।